कैसे हैं आप सभी दोस्तों? एग्जाम से पहले आपका ये Doubt Session, ये Regarding SSC Steno है ओनली। अभी जो सीपीओ के वगैरह के डाउट आ रखे हैं वो मैं अलग से बताऊंगा किस दिन आपको। अभी बच्चों का एक Comment Session है जिसमें बच्चों ने हमसे सवाल पूछे हैं, तो उन कमेंट्स को लेकर के मैं यहाँ पर आया हूँ आपके सामने, जिससे कि बच्चों के रिप्लाई भी दे सकूँ आराम से और बच्चों को अपनी बात भी पता चल जाए कि क्या उनको समझ में आया है क्या नहीं। ओके गाइस, चलिए फिलहाल हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों अपनी बात को यहाँ से। बच्चों पहला Comment जो आपका है यहाँ पर मधुरिमा रॉय का है, <clears throat> 27 minute पहले का है जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया था उसके। इनका सवाल है कि सर एग्ज़ाम पैटर्न चेंज हो सकता है स्टेनो का, जैसे कि सी एच एस एल का हुआ, सी जी एल का हुआ, इस तरह से। देखिए अगर होना होता तो ये फिर नोटिफिकेशन आता ही ना बेटा, फिर सी ई टी के तहत ही नोटिफिकेशन आते। तो अभी एग्ज़ाम पैटर्न चेंज नहीं होगा, आपका सेम पैटर्न रहेगा, वही इंग्लिश, रीजनिंग और जी के जी एस, ये सब कुछ सेम रहेगा, इसमें कोई चेंजेस आपके नहीं आएगा। तो सेम सिलेबस है जो आपका पहले चलता आ रहा था, बिल्कुल उसी सिलेबस पर आपको चलना है, कोई बदलाव कोई नया पन इसके अंदर नहीं है। तो बहुत आराम से अपनी तैयारी करें आप लोग, जिस तरह आप तैयारी करते आ रहे हैं। और मैं तो कहूँगा कि अभी से लग जाए तैयारियों में, जिससे कि मार्च तक आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकें। मार्च तक अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया तो आप लोग अपनी तैयारियों में जुट सकते हैं बहुत अच्छे से। यस, तो ज़्यादा अच्छा तरीका रहेगा। <clears throat> हाँ, ये एक सवाल बच्चों का बड़ा मन में है, Target Batch में क्या-क्या होगा ये भी यूट्यूब पर बताओ। मैंने बताया है, एक वीडियो मेरा भी परसों तरसों ही आया है यूट्यूब पर, जिस दिन वैकेंसी आई थी उसी दिन मैंने बताया है। देखिए Target Steno Batch हमने शुरू किया हुआ है जिस जोन सा, उसमें हम लोग आपको फाउंडेशन ग्रामर करा रहे हैं पूरी कंप्लीट, पूरा कंप्लीट ग्रामर है उसके अंदर, जिसमें आपका पूरा ग्रामर रहेगा। और खासकर हमारे ग्रामर की खास बात यह है, आप एक कोई टॉपिक हमसे लेके देखना बच्चों, जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, कोई भी एक टॉपिक आप हमसे फ्री ले लीजिएगा और उसको आप पढ़िएगा। हमारा PRONOUN पढ़ा है यूट्यूब पर, मैं उसका भी लिंक जो है अपना PRONOUN का मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँ सबसे ऊपर। उस पूरे लेक्चर को पढ़ के देखना आप हमारे लेक्चर को। हमने मुश्किल से डेढ़ घंटे में, यानी कि सिर्फ 90 मिनट में PRONOUN निपटाया है कंप्लीट। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है हमारे सिलेबस की वो ये है कि हम लोग केवल ग्रामर नहीं पढ़ाते हैं, ग्रामर की जो हम लोग प्रैक्टिस कराते हैं ना, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। कोई भी टीचर आपको यूट्यूब पर प्रैक्टिस नहीं कराएगा इतनी। मैं 5 बुक से प्रैक्टिस कराता हूँ, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। Perfect, Mirror, S P Bakshi, K D Campus, Christopher Phonics sir, 5 book से हम लोग चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कराते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे बड़ा, कोई नहीं कराएगा आपको। और लेक्चर भी इतने बड़े बड़े पढ़ाएंगे, बहुत बड़े बड़े। हमने PRONOUN पढ़ाया है 5 बुक से, 90 मिनट का पढ़ाया है, इसलिए मैंने 5 बुक्स प्रैक्टिस कराई जिससे आपको पता चल जाए कि इतने कम रूल्स के बावजूद भी क्या आप एरर कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं। फिर उसके बाद में किरण का तो आपको पता ही है बच्चों कितनी इंपॉर्टेंट बुक्स है, कंप्लीट किरण इसके अंदर रहता है Target Steno Batch में। तो फाउंडेशन ग्रामर और कंप्लीट किरण ये रहता है आपके अंदर। इसके अंदर आप चाहें तो यहाँ पर किरण की जगह एम भी ले सकते हैं, किरण 16,000 इसके अंदर रहेगी पूरी की पूरी कंप्लीट। और उसके बाद में अगर खाली रीजनिंग की बात करें तो हमने किरण 11,000 से कंप्लीट कराई है। ये पूरा का पूरा हमारा पैटर्न है पढ़ाने का।
चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है सर, मेरी एज अप्रैल में 18 होगी, यानी कि ये बच्चा दृष्टि गिल है, लड़की है, अप्रैल में ये 18 के होंगे 2023 में। अब बच्चों ध्यान देना, यहाँ पर कह रही हैं कि मैं फॉर्म भर सकती हूँ नहीं भर सकती हूँ। देखिए अगर डेट आपकी 1 जनवरी 2023 से स्टार्ट होगी लेनी तो आप डेफिनेटली फॉर्म नहीं भर पाएंगी, क्योंकि आप 18 की नहीं हो पाएंगे जब तक। लेकिन अगर वो अगस्त से काउंट हुई तो कर पाएंगे, लेकिन ऐसा ना हो तो अच्छी बात है, बिकॉज आपके पास तो काफ़ी समय है बेटा अभी तैयारी करने का, लेकिन औरों का बहुत समय और बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। 1 जनवरी 2023 से लागू होगी एज और तभी से आप उसे कर पाएंगे। चलिए, तो इसका मतलब अभी आप नहीं एलिजिबल होंगी। Sir ministry of external affairs के लिए यानी कि एम ई ए के लिए कितने मार्क्स लगाने होंगे ई डब्ल्यू एस कास्ट हो तो? देखिए <clears throat> कास्ट ई डब्ल्यू एस हो, जनरल हो, ओ बी सी हो, अगर आपको इतने अच्छे लेवल की जॉब चाहिए तो मैंने एक वीडियो बनाया है कल अपना, शिफ्ट वाइज कितने हाईएस्ट मार्क्स रहे, कितने लोवेस्ट मार्क्स रहे, वो वीडियो जरूर देखें आप हमारा। तो कम से कम 150 प्लस का टारगेट लेके चलें, और इस 150 के टारगेट में मैं आपके 135 प्लस तो मैं ही लगवा देता हूँ बच्चों, अगर बच्चे ने हमारा वो इंग्लिश का और रीजनिंग का बैच लिया हुआ है। 130 से 135 का हम लोग गारंटी लेते हैं आपके मार्क्स की, तो इतने तो हम ही लगवा देंगे आपके। आपको सिर्फ 20-25 नंबर की जी के जी एस तैयार करनी है। हालांकि इसका बैच भी बहुत जल्दी ला रहा हूँ मैं, तो फिर आपको बहुत आसानी हो जाएगी बच्चों। चलिए बच्चों शुरू करते हैं अगली बात को करते हैं। कह रहा है कि what is the education qualification required for SSC Steno 2023। देखिए तो सबको पता है बच्चों, ट्वेल्थ मिनिमम होना चाहिए, बहुत बड़ी एजुकेशन क्वालिफिकेशन उन्होंने नहीं मांगी है। ऐसा नहीं कि बी एड पास होना चाहिए प्लस सी टी भी, सॉरी सी सी टेट भी पास होना चाहिए, ये फिर होना चाहिए, कुछ भी इन्होंने ड्रामा नहीं मांगा है। बहुत सिंपली शब्दों में है कि बस ट्वेल्थ पास हो आप किसी भी तरह से, किसी भी बोर्ड से। तो ये इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, बहुत ज़्यादा हाई फाई क्वालिफिकेशन नहीं है, लेकिन इसको करने वाले बड़े हाई फाई होते हैं, ये ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि स्टेनो का रिजल्ट कब तक आ जाएगा बच्चे। देखिए स्टेनो का रिजल्ट तो मुझे लग रहा है कि आज 3 तारीख है शायद, दो जन, अच्छा आज 2 जनवरी है शायद, 3 से 5 के बीच में आपको रिजल्ट आ जाना चाहिए। मे बी कल आ जाए, परसों आ जाए, तरसों आ जाए, इस बीच कभी भी रिजल्ट आ जाएगा स्टेनो 2022 वाले का, तो कभी भी रिजल्ट आ सकता है। बिल्कुल बेफिक्र रहिए और तैयार रहिए अपने अच्छे मार्क्स के लिए। रिजल्ट आने के बाद मैं बताऊंगा कि कितने बच्चे हमारे सेलेक्ट हुए हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सेलेक्ट हुए हैं। सर मेरी डेट ऑफ बर्थ 11/2/1994 है और फरवरी में 29 की हो जाऊंगा, ये फरवरी में 29 के हो जाएंगे। यस, यानी कि ये 28 क्रॉस कर चुके हैं अभी भी अगर देखा जाए तो। तो क्या मैं ग्रेड सी और डी दोनों भर सकता हूँ एससी कैटेगरी? देखिए एससी कैटेगरी से अगर आप हैं तो डेफिनेटली आपके पास चांसेस हैं, अगर किसी और कैटेगरी से होते तो यहाँ पे आप बाहर हो चुके होते एक से। यस, यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन जो मिलता है उसका आपको लाभ मिलेगा, तो आप भर सकते हैं।
सर मेरा सिलेबस कंप्लीट हो गया है, क्या करें? ये एक बहुत बड़ा सवाल है बहुत सारे बच्चों का, जो मुझसे बच्चे जुड़े हुए हैं या फिर फाउंडेशन बैच कहीं भी कर ही लेते हैं। नॉर्मली बच्चों क्या होता है कि फाउंडेशन बैच ही कर पाते हैं, कर लेते हैं नहीं, कर ही यही कर पाते हैं बच्चे नॉर्मली। क्यों? आप किसी भी कोचिंग में जाएंगे वो आपको ग्रामर पढ़ाना शुरू कर देगा, आपका ग्रामर कंप्लीट होगा फिर ग्रामर शुरू कर देगा, फिर ग्रामर कंप्लीट होगा फिर ग्रामर शुरू कर देगा। ये बड़े बड़े इंस्टीट्यूट की बात बता रहा हूँ मैं आपको, जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं ये बड़े अच्छे नाम हैं, वो सिर्फ आपको grammar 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 बस यही पढ़ाते रहेंगे। What about P Y Qs, ये कोई नहीं पढ़ाएगा, क्योंकि इसे पढ़ाने में लगती है मेहनत। फिर यह ये चीज़ हमारे लिए छोड़ देते हैं, फिर उसके बाद बच्चों को लगता है कि ये तो हम खुद ही कर लेंगे, सेल्फ स्टडी करते हैं, बस वहाँ नाश पड़ना शुरू हो जाता है। ग्रामर का पी वाई क्यूज से कोई लेना देना नहीं है, ध्यान रखें। जब आप ये बिल्कुल ऐसे समझ लो कि आपको ट्रेनिंग में बंदूक कोई और दी जाए और रियलिटी में बंदूक कोई और दी जाए, तो ये बिल्कुल उसी तरह का डिफरेंस है बच्चों। सो यहाँ ध्यान दें, ग्रामर आपने अलग लेवल का पढ़ा है, पी वाई क्यू जब आप पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि एरर्स आ कहाँ से रही हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात। तो ये बच्चों बहुत ज़रूरी है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करें, अपना जब सिलेबस कंप्लीट हो जाए आपका ग्रामर का, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि किरण और एम बी जरूर पढ़ें। मैं ये, ये दो ही बुक आपको सजेस्ट करता रहूँगा बार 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 बार, जब तक आप सिलेक्शन नहीं ले लेंगे तब तक आपको ये पढ़नी पड़ेगी, ध्यान रखें। मैं इसी का एडवाइस करूँगा बस। देखिए कितना प्यारा सवाल है बच्चे का, कह रहा है कि मैं सात बार फेल हो चुका हूँ। ये एक गंभीर सवाल है बच्चों, ध्यान रखें। ऐसा ये नहीं कि मतलब इनके लिए मैंने ये सवाल इसलिए लिया, मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं बच्चों, 2019 में जब से यूट्यूब पर आया तब से लेकर अब तक ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं मेरे पास में जो सिर्फ उस दिन से डे वन से सिर्फ यही पूछ रहे हैं कि सर करना कैसे है, आपका कोर्स कैसे बाय करना है, लेकिन उन्होंने बाय नहीं किया है कोर्स। मैं ये नहीं कह रहा कि जो बच्चे कोर्स बाय करेंगे वही पास होंगे, लेकिन ये हालात क्यों हैं? ये हालात बच्चों जो बच्चों के बन रहे हैं, ये हालात बन रहे हैं बच्चों के सिर्फ वो बच्चे जो बड़ी बड़ी जगह में जाकर के फंस रहे हैं और सिर्फ ग्रामर ग्रामर कर रहे हैं। और दूसरी मुसीबत क्या है जो मैं आपको बताता हूँ हमेशा, सेल्फ स्टडी। मैं हमेशा बोलता हूँ बच्चों के सेल्फ स्टडी ठीक है, बेहतर है, लेकिन तब जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। बच्चा सोचता है कि मैं सेल्फ स्टडी खुद से करूँगा, सारा कोर्स कंप्लीट करूँगा। मुझे ऐसे बच-, ऐसे ही मैसेज आते हैं बहुत सारे बच्चों के, सर मैंने तीन बार किरण कर लिए, मैंने चार बार एम बी कर लिए, तब भी मेरे मार्क्स नहीं बढ़ रहे हैं। वो इसलिए नहीं बढ़ रहे हैं क्योंकि उन्होंने सेल्फ किया हुआ है। अब क्या होता है बच्चों के, जब आप सेल्फ करते हैं कि वो तो क्या होता है कि बुक से करते करते वो क्वेश्चन आपको रट जाते हैं, रट बहुत बुरी तरह से। जब क्वेश्चन रट जाते हैं, जब आप उनको दोबारा करते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि मुझे वो क्वेश्चन हो पा रहे हैं। जब आपने एक किरण एक बार कर ली, फिर आपने किरण दोबारा कर ली, जब आपने तीसरी बार कर ली तो आपको याद हो जाता है कि मतलब पहले वाले क्वेश्चन में जो है यहाँ गलती है, सत्रहवें क्वेश्चन में यहाँ गलती है, बीसवें क्वेश्चन में यहाँ गलती है, दो सौ क्वेश्चन में यहाँ गलती है, ये चीज़ें मतलब रट जाती है ऑटोमेटिकली। एग्जाम में जब आते हैं वो क्वेश्चन तो मिक्सअप होकर आते हैं, फिर वहाँ पर ये तो नहीं आएगा कि मतलब सीक्वेंस में आ रहा है आपके जो आपने पढ़ के गए हैं यहाँ से।
बस ब्रेक फेल है वहाँ पे जा करके। तो ये समस्या एक नहीं बच्चों, बहुत सारे बच्चों की मेरे पास में इस समय कम से कम कितने हज़ार बच्चे गिनवा दो हम आपको, मेरे पास जिस तरह के मैसेज बच्चों के रहते हैं। देखो नीचे भी एक मैसेज है तुरंत यहीं पे कि मेरा भी यही हाल है, रिटर्न नहीं निकल पा रहा है। तो बच्चों रिटर्न निकालने के लिए मैं बोल दूँ कि मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि आप हमसे किसी से भी करो, लेकिन आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कंप्लीट करो, सुनने के बाद अलग ही मजा होता है बच्चों, करने का ध्यान रखें आप लोग। ये ऐसी थोड़ा ना विजुअल मेथड बता बनाया हुआ हमारे महान जो गणितज्ञ हैं उन्होंने बताया है, जो महान स्कॉलर्स हैं उन्होंने बताया है, ये तरीके हैं वाकई में वर्क करते हैं तरीके, ये ऐसे नहीं है मतलब कि वर्क नहीं करते हैं, ये चीज़ें वर्क करते हैं बच्चे। तो इन पर थोड़ा सा मेहनत करो, ये चीज़ें बनना तो आपको डिप्रेशन में डाल देंगी बच्चों, ध्यान रखें, ऐसा और किसी के साथ ना हो, इसलिए अपना पहले ध्यान रखें। सर सिर्फ जीएस के लिए भी कुछ करो प्लीज़। बेटा जीएस का बैच बहुत जल्दी आ रहा है, 7 जनवरी को मे बी मैं आपके लिए जीएस का बैच लॉन्च करने वाला हूँ, बिल्कुल बेफिक्र रहिए। मेरे एक सर से बात हो गई है, मैं जीएस का बैच बहुत जल्दी आपके लिए लॉन्च करने वाला हूँ, डोंट वरी बच्चों। चलिए जी, ये था हमारा लास्ट कमेंट, और इसको हमने लाइक नहीं किया हो तो मैं चलो यहाँ पर लाइक कर देता हूँ, यहाँ पर हार्ट इसका, ठीक है बच्चों। तो और भी कोई डाउट अगर आपका इस तरह का हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम लोग किसी भी दिन एक हफ्ते में लास्ट में सारे के सारे कमेंट एक साथ लेकर के आ जाते हैं बच्चों। ओके दोस्तों, तो फिलहाल चलते हैं, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.